श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। गुप्त नवरात्रि, जी हाँ, जो चैत्र के नवरात्रि आते हैं, आषाढ़ी नवरात्रि आते हैं, वैसी magh के महीने में गुप्त नवरात्रि आती है, जो कि रविवार बाईस तारीख से शुरुआत होने जा रहे हैं। इस उपाय को गुरुजी पंडित जी ने पहले की कथा में बताया है। बहुत सरल उपाय है, अच्छे समझिएगा, करिएगा, आपको जरूर फल की प्राप्ति होगी। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। तो स्वागत है moditiofficial चैनल पर। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और comment में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। देखिए क्या करना है, आपको लेना है आम के पत्ते की डंडी। जी हाँ, आपको आम के पत्ते नहीं लेना है। आम के पत्ते जिस डंडी में लगते हैं ना, आप वीडियो में देखिए, इन डंडियों को एक डंडी तोड़ लीजिएगा और इस डंडी के आपको ग्यारह बटके करना है, यानी ग्यारह टुकड़े करना है। एक डंडी लीजिएगा और बीच में से उसके ग्यारह टुकड़े आप आसानी से कर सकते हो। तो इस प्रकार का एक लकड़ी का बंडल तैयार होगा। अब आपको ये बंडल बनाने के लिए जो धागे का उपयोग करना है वह धागा होगा कच्चा सूत। जी हाँ, कच्चा सूत आपको मार्केट में जहाँ भी पूजा का सामान मिलता है या किराने की दुकान पर भी मिल सकता है। तो कच्चा सूत ले आइएगा और ग्यारह टुकड़ों को उस कच्चे सूत से ग्यारह बार लपेटेगा। ध्यान रखिएगा, ग्यारह बार लपेटना है कच्चे सूत को ग्यारह डंडियों में, ठीक है। यानी ग्यारह डंडी एक साथ इकट्ठी कर लोगे, कच्चा सूत लपेट लेना। लपेटने के बाद आपको उन डंडियों को शहद में डुबाना है। इन डंडियों के एक तरफ के हिस्से को, जी हाँ, एक तरफ के हिस्से को शहद में डुबा लेना है। एक कटोरी में थोड़ा शहद निकाल लेना और निकालने के बाद इन डंडियों को उस शहद में डुबा लेना। डुबाने के बाद अब इस डंडियों को लेकर आपको महादेव के मंदिर चले जाना है। आपके घर के आसपास जहाँ भी महादेव का मंदिर हो, चाहे सुबह कर ले इस उपाय को या शाम को कर ले, महादेव के मंदिर जाकर महादेव को आपको अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित करना है। जहाँ पर माँ अशोक सुंदरी का स्थान होता है ना, बीच में जल बह के जाता है, मोटी सी लाइन होती है, यहाँ पर आपको समर्पित करना है। समर्पित करते समय जो भाग आपने शहद में डुबाया है ना, वह भाग आपको महादेव की ओर करना है और जो शहद में नहीं डुबाया है वो जहाँ से जल बह के जाता है उधर करना। और आपको उस व्यक्ति का नाम लेना है। किस व्यक्ति का नाम लोगे? जिस जो आपका पैसा खा के भाग गया है, आपका पैसा वापस नहीं कर रहा है, या आपके घर में सुख समृद्धि शांति नहीं है किसी व्यक्ति के कारण, या फिर घर में सुख समृद्धि पैसों की तंगी आ रही है, कड़की चल रही है, वह अपनी मनोकामना बोल देना। और बोलने के बाद आप क्या करोगे, एक रुमाल लेके जाना, एक कपड़ा रख के ले जाना और जो शहद आपने लगाया है डंडियों में, उस शहद को एक उंगली से लेके अपने रुमाल पर लगा लेना और उस रुमाल को जेब में रख कर अपने घर की ओर आ जाना। बस इतना सा ही यह उपाय। इस उपाय को आप नवरात्रि में नौ दिनों के अंदर कभी भी कर सकते हो। और नवरात्रि में इस उपाय को आप करते हो, अगर प्रथम दिन करते हो, दूसरे दिन करते हो, जब भी आप करते हो, आपको मात्र नौ दिन के अंदर ही फल की प्राप्ति हो जाती है, आपकी मनोकामना पूरी हो जाती है। तो बहुत अच्छा उपाय आप जरूर कीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।